तो फ्रेंड्स, अगर एक बार आपने ये ठान लिया कि ये काम करना है, ये लक्ष्य प्राप्त करना है, इस नौकरी को लेकर रहना है, तो फिर जब नाव जल में छोड़ दी, तूफान में ही मोड़ दी, दे दी चुनौती सिंधु को, फिर धार क्या मझधार क्या। और देखिए फ्रेंड्स, जब छोड़ दी सुख की कामना, आरंभ कर दी साधना, संघर्ष पथ पर बढ़ चले, फिर फूल क्या अंगार क्या, संसार का पीपी गरल, जब कर लिया मन को सरल, भगवान शंकर हो गए, फिर राख क्या सिंगार क्या। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Study with Gyan Prakash में। आज की तारीख 20 दिसंबर है और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, प्रयागराज में आज प्रधानमंत्री का आगमन हो रहा है और इस अवसर पर प्रयागराज में बड़े स्तर पर तैयारियाँ भी की गई हैं। और इसी बीच एक बड़ी खबर निकल के आ रही है कि रोजगार के लिए रविवार को युवाओं ने बालसन चौराहे पर बड़ा प्रदर्शन किया है और मांग करी है कि उनकी मुलाकात प्रधानमंत्री मोदी से भी कराई जाए। फिलहाल प्रदेश में पाँच लाख रिक्त पदों को भरने, गरिमापूर्ण रोजगार की गारंटी, पारदर्शी और भ्रष्टाचार मुक्त चयन जैसे मुद्दों पर युवा मंच के बैनर तले 110 दिनों से जारी आंदोलन में शामिल प्रतियोगी छात्र रविवार को बड़ी संख्या पर सड़कों पर उतर आए थे। जैसा कि आप तस्वीरों में यहाँ पर देख सकते हैं, इनकी मुख्य मांग थी कि रोजगार उपलब्ध करवाए जाएँ और पारदर्शी तरीके से सारी व्यवस्था को लागू किया जाए। शाम को जिला प्रशासन के प्रतिनिधियों ने आश्वासन दिया कि सोमवार को उनकी मांगे प्रधानमंत्री कार्यालय के अफसरों के समक्ष रखी जाएँगी। इसके बाद छात्रों ने धरना प्रदर्शन समाप्त किया है। तो बालसन चौराहे पर सुबह 11 बजे से ही छात्र जुटने लगे थे। ऐसे में चौराहे और आसपास का क्षेत्र पुलिस छावनी में बदल गया था। दोपहर लगभग तीन बजे के आसपास जिला प्रशासन के प्रतिनिधियों को ज्ञापन देकर मांग की गई कि रोजगार के मुद्दे पर युवाओं को प्रधानमंत्री से मिलने की अनुमति दी जाए, लेकिन उन्हें कोई आश्वासन नहीं मिला। युवा मुलाकात के लिए अड़े रहे। युवाओं का तेवर देख प्रशासनिक अफसरों ने आश्वासन दिया कि सोमवार सुबह पीएमओ के अधिकारी प्रयागराज पहुँच रहे हैं, उनके समक्ष मांग पत्र रखा जाएगा और पीएमओ के अधिकारी जो निर्णय लेंगे युवा मंच के पदाधिकारियों को उससे अवगत करा दिया जाएगा। आश्वासन मिलने के बाद शाम को धरना समाप्त किया गया और निर्णय ये लिया गया कि 28 दिसंबर को लखनऊ में रोजगार के मुद्दे पर महापंचायत होगी। सोमवार को अपराह्न तीन बजे ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज के सामने अंबेडकर पार्क में छात्रों की आम सभा बुलाई जाएगी। तो तस्वीरें आप यहाँ पर देख रहे हैं और कल बालसन चौराहे प्रयागराज पर रोजगार के मुद्दे पर एक बड़ा प्रदर्शन किया गया है और आज प्रधानमंत्री का आगमन भी हो रहा है। देखते हैं कि शाम तक क्या नई बात सामने आती है। और देखिए फ्रेंड्स, कुल रिक्त पदों पर मिलेगा आरक्षण। बात यहाँ पर हो रही है जूनियर शिक्षक भर्ती की। जैसा कि आप लोग जानते हैं, जूनियर शिक्षक भर्ती में पहली बार जो भर्तियाँ हो रही हैं वो रिटर्न के माध्यम से हो रही हैं। रिटर्न इसके बाद मेरिट बनेगी।
तो अभी तक होता ये था कि जब जूनियर में, यानी कि जो स्ववित्त पोषित या फिर एडेड जूनियर हाई स्कूल होते थे, उसमें जो आरक्षण मिलता था वो कॉलेज वार मिलता था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है। इस बार जो आरक्षण दिया जाएगा वो उनहत्तर हज़ार और अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्तियों की तरह पूरे के पूरे पदों पर दिया जाएगा। तो एडेड हाई स्कूलों में 1504 सहायक अध्यापक और 390 प्रधानाध्यापकों की भर्ती में आरक्षण कुल रिक्त पदों पर लागू किया जाएगा। दिसंबर 2019 में जारी उत्तर प्रदेश मान्यता प्राप्त बेसिक स्कूल नियमावली 1978 में आरक्षण व्यवस्था की स्थिति साफ नहीं थी। यही वजह थी कि जो फाइनल मेरिट थी वो नहीं आ पा रही थी। हालाँकि जूनियर शिक्षक भर्ती का परिणाम तो जारी कर दिया गया था। तो बेसिक शिक्षा विभाग के अफसर यह तय नहीं कर पा रहे थे कि कुल विज्ञापित अठारह सौ चौरानवे पदों पर आरक्षण लागू करें या फिर स्कूल वार आरक्षण दिया जाए। इस संबंध में विधिक राय लेने के बाद कुल रिक्त पदों पर आरक्षण लागू करने का निर्णय लिया गया है। इससे पहले आपको पता होगा कि उनहत्तर हज़ार और अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्तियों में भी सभी पदों के सापेक्ष ही आरक्षण लागू किया गया था और सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में कॉलेजवार आरक्षण दिया जाता है, लेकिन जूनियर हाई स्कूल की भर्ती में इसे लागू करना व्यवहारिक प्रतीत नहीं हो रहा था। सूत्रों के अनुसार काफ़ी मंथन करने के बाद कुल पदों के सापेक्ष आरक्षण देने की बात यहाँ पर कही गई और अब ये जो प्रस्ताव है शासन को भेज दिया गया है। एक दो दिनों में शासनादेश जारी होने के बाद सफल अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। भर्ती विधानसभा चुनाव से पहले दिसंबर अंत तक पूरी होनी है और इन स्कूलों में भर्ती के लिए पहली बार लिखित परीक्षा कराई गई थी। और सबसे पहले, इससे पहले स्कूल प्रबंधक बेसिक शिक्षा अधिकारियों से अनुमति लेकर नियुक्ति कर दिया करते थे। भ्रष्टाचार के आरोप लगने पर सरकार ने बेसिक भर्ती की नियमावली में संशोधन करते हुए यूपीटीईटी, सीटेट और लिखित परीक्षा का प्रावधान किया, लेकिन स्थिति साफ नहीं होने के कारण अभी जो रिजल्ट था, फाइनल रिजल्ट, वो आ नहीं पाया था। तो देखो, जो अब ये जो शासनादेश है एक बार जारी हो गया, अगर एक दो दिन में जारी हो जाएगा, इसके बाद अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन का मतलब फिर आप समझ रहे हैं, जिस प्रकार से अड़सठ हज़ार पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार में लिए जाते थे, बिल्कुल उसी प्रकार से ऑनलाइन आवेदन करने होंगे आपको। और फिर इसके बाद जो इसकी जो फाइनल मेरिट होगी वो जारी कर दी जाएगी। यूपीपीएससी के बारे में बात करें फ्रेंड्स, तो एक सवाल के तीन जवाब, उत्तर कुंजी पर फिर विवाद। आर ओ आर ओ परीक्षा में कई सवाल गलत होने का दावा किया गया। अगर देखा जाए तो पिछली कई बार जो उत्तर कुंजियां जारी हुई हैं यूपीपीएससी की ओर से, उसमें बहुत सारे प्रश्नों पर अभ्यर्थियों ने आपत्तियां लगाई, लेकिन अंतिम रूप से आयोग ने किस उत्तर को सही माना है इसके बारे में कभी भी अंतिम उत्तर कुंजी जारी करके आयोग ने जानकारी नहीं दी। तो अभ्यर्थी लगातार मांग कर रहे हैं कि फाइनल आंसर की भी जारी की जाए और कट ऑफ भी जारी किया जाए, ताकि ये पता चल सके कि कितने अभ्यर्थी से किस अभ्यर्थी का चयन होने से रह गया। फिलहाल अगर बात करें हम आर ओ आर ओ परीक्षा के बारे में, पाँच दिसंबर को उसकी परीक्षा हुई थी, आंसर की आ गई थी और जो आंसर की आई थी उस पर आपत्तियाँ भी मांगी गई थी। 10 से 12 प्रश्नों पर अभ्यर्थियों ने अपनी आपत्तियाँ दर्ज कराई। अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम के साथ ही संशोधित उत्तरमाला भी जारी हो। आर ओ आर ओ परीक्षा 2021 की डी सीरीज का जो प्रश्न है, हालाँकि अलग अलग जो सीरीज है उसमें भी ये प्रश्न रहा होगा, आप लोग खुद ही समझ गए होंगे कि ब्रिटिश भारत में सैन्य बल पर केंद्रीय राजस्व का कुल कितना प्रतिशत व्यय होता था। इसके चार विकल्प दिए गए थे, चालीस, पैंतालीस, पचास और पचपन फीसदी। इनमें से कोई एक विकल्प सही होना चाहिए। अभ्यर्थियों के अनुसार तीन पुस्तकों में इस सवाल के तीन अलग अलग जवाब हैं। बिपिन चंद्रा की पुस्तक के पृष्ठ संख्या एक सौ छप्पन पर बावन फीसदी व्यय लिखा हुआ है। बी एल ग्रोवर की पुस्तक में तैंतीस फीसदी व्यय लिखा हुआ है। वहीं पर एक अन्य पुस्तक में चालीस फीसदी व्यय लिखा हुआ है। अभ्यर्थियों ने R O A R O परीक्षा 2021 में पूछे गए 10 में से 12 प्रश्नों को विवादित बताते हुए अपनी आपत्तियाँ दर्ज कराई हैं और अभ्यर्थियों ने साक्ष्य सहित अपनी आपत्तियाँ दर्ज कराते हुए मांग की है कि प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम के साथ ही संशोधित उत्तरमाला भी जारी होनी चाहिए और कुल 140 प्रश्न ऐसे क्यों नहीं बनाए जा सकते जो कि निर्विवाद हों। आखिर पिछली कुछ परीक्षाओं से आयोग ने उत्तर कुंजी जारी करने की व्यवस्था क्यों बदली? अंतिम चयन परिणाम घोषित होने के बाद भी संशोधित उत्तर कुंजी क्यों जारी नहीं की जा रही है? और अभ्यर्थियों का आरोप है कि आयोग ये सब कुछ जानबूझ कर कर रहा है। तो फिलहाल यूपीपीएससी एक सवाल के तीन जवाब, और इसका उत्तर भी आपको स्पष्ट पता होगा कि होता यह था कि जब फाइनल आंसर की जारी होती थी, फाइनल आंसर की पर भी अभ्यर्थी आपत्ति करते थे। इसके बाद आयोग ने व्यवस्था लागू करी ताकि फाइनल आंसर की पर जब जब होती थी याचिकाएँ तो उसके बाद भर्तियाँ जो होती थी लंबे समय तक टलती जाती थी। और यही वजह थी कि शायद यही वजह है कि आयोग ने फाइनल आंसर की जारी करनी बंद कर दी, लेकिन भर्ती के बाद तो जारी करना चाहिए ताकि कम से कम ये पता तो चल सके कि जिस प्रश्न का उत्तर मैं जो समझ रहा हूँ आयोग उसका क्या उत्तर देता है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आप तैयारी कर रहे हैं कि आपको टैबलेट या मोबाइल मिले तो थोड़ा सा और तैयार हो जाइए। 25 दिसंबर क्रिसमस डे के आसपास वितरण की तैयारियाँ शुरू की जा रही हैं और पहले चरण में काफ़ी बड़ी संख्या में युवाओं को मिलेगा टैबलेट और मोबाइल। फिलहाल 25 दिसंबर को सीएम योगी आदित्यनाथ साठ हज़ार मोबाइल और चालीस हज़ार टैबलेट का वितरण करने वाले हैं। और पहले चरण में अंतिम वर्ष में जो लोग पढ़ रहे हैं M A, B A, B S C या फिर I T I, M B B S, M D, B Tech, M Tech, P H D, M S M E और स्किल डेवलपमेंट आदि के छात्रों को प्राथमिकता मिलेगी। आई टी और इलेक्ट्रॉनिक विभाग के विशेष सचिव नाम क्या है, कुमार विनीत, उन्होंने बताया कि डिजी शक्ति पोर्टल पर 38 लाख से अधिक युवाओं का रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अभी भी छात्रों का रजिस्ट्रेशन हो रहा है। तो जेम पोर्टल पर अब तक का सबसे बड़ा ऑर्डर है और सरकार की ओर से लावा, सैमसंग और एसर जैसी नामचीन कंपनियों को मोबाइल और टैबलेट की आपूर्ति के लिए ऑर्डर कर दिया गया है। 24 दिसंबर के पहले कंपनियाँ आपूर्ति कर देंगी और 25 दिसंबर से योजना है कि इसका वितरण भी स्टार्ट कर दिया जाएगा। पौने अठारह लाख मोबाइल और टैबलेट की आपूर्ति जल्द की जाएगी। दस हज़ार सात सौ चालीस रुपये की दर से साढ़े दस लाख मोबाइल और बारह हज़ार छः सौ छः रुपये की दर से सात लाख बीस हज़ार टैबलेट के ऑर्डर किए गए हैं। कंपनियों की ओर से करीब पौने अठारह लाख मोबाइल और टैबलेट की आपूर्ति जल्द ही होने वाली है। और देखिए फ्रेंड्स, आप खुद ही महसूस कर रहे होंगे कि आजकल ठंड बहुत अधिक बढ़ गई है और जब ठंड बढ़ जाती है तो ऐसे में जो थोड़े से कमज़ोर प्रकृति के लोग होते हैं, जिनकी इम्यूनिटी कमज़ोर होती है, उनको स्ट्रोक का भी खतरा होता है। आपके घर में अगर कोई बड़े बुजुर्ग हैं तो उनसे कहें कि जब वो अपना बिस्तर छोड़ें सुबह के समय, तत्काल ना छोड़ दें, बहुत अधिक समय तक ठंड में ना रहें, नहीं तो ऐसी स्थिति में उनकी तबीयत बिगड़ेगी और अगर उनकी तबीयत बिगड़ती है तो आपकी स्टडी में भी व्यवधान पड़ना ही पड़ना है। तो फिलहाल अब आप लोग थोड़ी सी अपने आप को गर्म रखने और मौसम को देखते हुए ही अपने कार्यक्रम को सेट करिए। पहाड़ों पर बर्फबारी से दिल्ली एनसीआर समेत पूरा उत्तर भारत भीषण सर्दी की गिरफ्त में आ गया है। राजस्थान के कई इलाकों में तो तापमान शून्य के नीचे है। दिल्ली में रविवार को शीतलहर ने दस्तक दे दी है। राष्ट्रीय राजधानी में रविवार की सुबह मौसम सबसे अधिक सर्द रहा। तापमान गिरकर 4.6 डिग्री सेल्सियस तक आ गया। अगले तीन दिन तक जमाने वाली ठंड से उत्तर भारत में राहत के कोई आसार नहीं है और इससे उत्तर प्रदेश और अन्य प्रदेश भी अछूते नहीं हैं। तो फ्रेंड्स, थोड़ा सा बच के रहिए, लेकिन स्टडी को जारी रखिए, रजाइयों में रहिए, लेकिन पढ़ते रहिए, क्योंकि आप खुद ही देख रहे होंगे कि आजकल प्रतियोगिताएं काफ़ी कठिन हो गई हैं। हाई कोर्ट एआरओ की परीक्षाएं चल रही हैं और उसमें जो प्रश्नों का स्तर है उसको देखते हुए यही लग रहा है कि जो अभ्यर्थी रेगुलर स्टडी नहीं कर रहे हैं उनके लिए कोई भी परीक्षा पास करना बहुत ही मुश्किल काम है। करंट अफेयर पर फोकस करना होगा, लेकिन स्टेटिक जीके को भी आपको रेगुलर देखते रहना होगा। जो भी परीक्षाएं हो रही हैं उन परीक्षाओं के क्वेश्चन आप ज़रूर देखें, इससे आपको आइडिया लगेगा कि किस टॉपिक पर आपको सबसे अधिक फोकस करना है। और जो लोग एआरओ की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए टाइपिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वहाँ पर आपकी टाइपिंग यहाँ पर घर पर या फिर कोचिंग इंस्टीट्यूट में कितनी भी फास्ट हो, वहाँ पर एक दिक्कत सामने आ रही है, क्योंकि वहाँ पर क्या कर रहे हैं वो लोग कि जो स्क्रीन आपको दी जा रही है, मैं यहाँ पर आपको एक बताता हूँ कि जो स्क्रीन आपको मिलती है, इस स्क्रीन पर अगर आप देखेंगे तो इतने में आपको मैटर मिलता है, मतलब इतनी दूर तक आपको यहाँ पर मैटर उपलब्ध करवा दिया जाता है, मैटर लिखा रहता है और यहाँ आपको टाइपिंग करनी पड़ती है। दिक्कत क्या होती है, जब लास्ट लाइन में आप पहुँच जाते हैं उसके बाद जब आप नेक्स्ट करते हैं तो दो तीन लाइन ऊपर चली जाती है, तो ये लाइन आपको जो है डिस्टर्ब करती है। थोड़ा सा इस पर भी आप फोकस करना। जो लोग एआरओ से संबंधित हैं, अगर वो लोग कहेंगे तो मैं टाइपिंग पर एक अलग वीडियो उपलब्ध करा दूंगा ताकि आप वहाँ पर अच्छी सी तैयारी कर पाएँ। तो दोस्तों ये थी आज की पूरी update. Thank you so much, have a great day, जय हिंद। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए करें। Thank you so much. और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लो। Thank you so much.